Hello guys, welcome to ATI classes. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हमारी government of India की तरफ से किए गए 2020 के सबसे बड़े पैकेज की अनाउंसमेंट के बारे में। कुछ ही समय पहले हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने 20 लाख करोड़ का एक package announced किया है, जिसमें देश के व्यापारियों को, मध्य वर्ग के लोगों को और किसानों को बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है। तो सबसे पहला जो बेनिफिट है वो है farmers के लिए। तो government of India ने इस पैकेज में डिसाइड किया है कि वो farmers के लिए एक बहुत बड़ा पैकेज देगी, जिसमें उन्होंने एमएसपी मिनिमम सेलिंग प्राइस को बढ़ाने का फैसला लिया है। तो government of India एमएसपी को बढ़ाने वाली है। इसके साथ साथ farmers के बैंक अकाउंट में डीबीटी की जाएगी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, जो कि एक टाइप की सब्सिडी होगी जो कि डायरेक्टली किसानों के अकाउंट में डाल दी जाएगी। तो दूसरा, इसमें आगे चल के हमें जीएसटी में रिलैक्सेशन मिलने वाली है। हमें जीएसटी लेट फाइल करने पे जो भी पेनल्टीज या इंटरेस्ट पड़ता था वो 30 जून तक तो वेव कर दिया गया, लेकिन उम्मीद है कि ये आगे भी वेव किया जाएगा और भी जीएसटी के टैक्स रेट्स में कुछ चेंजेस किए जाएंगे जो कि लोगों के लिए एक बहुत बड़ी रिलैक्सेशन होगी। टैक्स प्राइसेस को कम किया जाएगा। इसके बाद बात आती है, आरबीआई ने 3 महीने के लिए मॉरेटोरियम दे दिया है कि कोई भी बैंक अब आपसे 3 महीने के लिए ईएमआई नहीं मांग सकता। 3 महीने की ईएमआई पे रोक लगा दी गई है और उम्मीद है कि ये इसको 3 महीने और भी बढ़ा दिया जाएगा। तो अब बात करते हैं कि businessman के लिए क्या बेनिफिट रहेगा। तो गाइस, इस पैकेज में businessman को बहुत बड़ा बेनिफिट दिया गया है। देश की economy कोरोना वायरस के कारण बहुत नीचे गिर चुकी है, जिसके कारण इसको संभालने के लिए व्यापारियों को पैकेज देना बहुत ज़रूरी था। इसलिए government of India ने 20 लाख करोड़ का एक package announced किया है, जिसमें कि एक बहुत बड़ी राशि जो है वो व्यापारियों के लिए रहेगी। मुख्य तौर पर इसमें छोटे कारोबारियों को बेनिफिट दिया जाएगा, लघु उद्योगों को बेनिफिट दिया जाएगा। एमएसएमई के लिए इसमें बहुत बड़ा बेनिफिट रहेगा। गाइज, अगर आपने अभी तक एमएसएमई में अपने बिजनेस को रजिस्टर नहीं किया तो आप जल्दी करवा लीजिए। अगर आपको एमएसएमई रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, क्वेरी है, तो आप हमें कमेंट कीजिए। और उसके बाद अब बात करते हैं middle class के लिए टैक्स बेनिफिट्स। तो गाइस, गवर्नमेंट ने middle class के लिए एक टैक्स बेनिफिट भी अनाउंस किया है, जिसमें इनकम टैक्स से रिलेटेड कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। अभी पूरी डिटेल में इन बेनिफिट्स को अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन आने वाले कुछ दिनों में ये बेनिफिट्स अनाउंस होंगे हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। तो जैसे ही वो अनाउंस होंगे हम आपको अपनी वीडियो में उनके बारे में ज़रूर जानकारी देंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए।